सद्गुरु उशो से पूछा कि आप लोगों को सन्यास देकर यह लाल वस्तर वाले लोगों की जमात किसलिए खड़े कर रहे हैं। सद्गुरु उशो कहते कि अकेले तुम यह यात्रा तैना कर पाओगे। संगी साथी आवशक हैं। जो काम व्यक्ति अकेले नहीं कर पाता उसे दस लोग कर पाते हैं। जो दस लोग नहीं कर पाते हैं उसे सो लोग कर पाते हैं। और जो सो नहीं कर पाते हैं उसे हजार कर पाते हैं। क्योंकि जब कोलेक्टिव एफट होता है तो एक बहुत बड़ी लहर पैदा होती है जिस पर सवार होकर सभी आसानी से यात्रा कर सकते हैं तभी तो बुद्ध ने भी कहा संगम शर्णम गच्छाम यानि की संग का साथ अनिवारे हैं एक सादक के लिए आपको सहायता मिल सकी इसलिए ही मैं ये जमात का निर्मान कर रहा हूँ ये संग का निर्मान कर रहा हूँ